क्यों ले रहे हैं? मोदी साहब श्रेय नहीं ले रहे हैं, श्रेय ले रहे हैं देश के वैज्ञानिक।
Let him speak, please. Let him speak.
ओए बड़वे, ओए ओए उग्रवादी, श्रेय ले रहे हैं sir.
Let him speak, please sit down.
ए उग्रवादी, बोलने नहीं दूंगा कभी खड़ा होगा तो, ये बता रहा हूं।
Danish, please sit down.
ए उग्रवादी कटवे सर, ये जो श्रेय अगर जाता है तो देश के प्रधानमंत्री को जाता है।
Danish Ali ji, Danish Ali ji, please sit down.
ये आतंकवादी है, उग्रवादी है, ये मुल्ला आतंकवादी है।
Please take your seat. Eh, Bidhuri, Bidhuri ji,
इसलिए sir अभी मैं बताना चाहता हूं, Adhir Ranjan ji, Adhir Ranjan ji अभी शोर मचा रहे थे, लिस्ट पढ़ रहे थे।
Bidhuri ji, you address the chair. Please sit down. Danish Ali, Danish Ali,
उस list में अधीर रंजन जी जब लिस्ट पढ़ रहे थे उन्नीस सौ पिछहत्तर से लेकर अभी तक, इसकी बात नोट करते रहना जी, बाहर देखो इस मुल्ले को, इसी अभी रोज पढ़ रहे थे।
please sit down. Danish Ali, please sit down. If anything wrong, if anything wrong, if anything wrong,
सर इसरो ने वर्ष दो हजार उन्नीस सौ पिछहत्तर से अब तक बावन प्रक्षेपण
please you take your seat. You take your seat. If any, you listen to chair, you, you take
कर रहा है, वो वीडियो में भी दिखाई दे रहा है कि नरेंद्र मोदी जी के सरकार के दो पूर्व कैबिनेट कुलीग्स उनके पीछे बैठे हुए हैं और वो हंस रहे हैं ठहाका मार के। जो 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 बहुत अच्छी तरीके से हर्षवर्धन जी दिखाई दे रहे हैं, रविशंकर प्रसाद जी उसमें दिखाई दे रहे हैं खिलखिलाते हुए। नहीं, मतलब ये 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 danish ali की के बारे में जो हो रहा है वो कोई वहां एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की हैसियत से हूं मैं।
नई सांसद की मर्यादा को किया दागदार खुद बीजेपी के एमपी ramesh bidhuri ने। फुट फुट के संसद भवन में रोने लगे B S P MP Kunwar Danish Ali. आइए समझते हैं कि संसद भवन में आखिरी सेशन में बीजेपी एमपी किस तरह गाली का प्रयोग करते हुए, अगर आज़ाद हिंदुस्तान में मुसलमानों के खिलाफ संसद भवन में इस तरह का अपशब्द इस्तेमाल होगा तो एक आम मुसलमान मुल्क में किस तरह ज़िंदगी गुजारेगा। आखिर इतनी नफ़रत आती कहाँ से है? भारतीय इतिहास की ये सबसे बुरी घटना। मैं सादिक मुश्ताक और आप देख रहे हैं C V B news. Danish Ali से मिलने उनके घर पहुंचे कांग्रेस नेता राहुल।
राहुल जी कल सदन में नहीं थे, मेरा तो मोबाइल भी बंद था, मेरी किसी से बात नहीं हुई। वो खाली सॉलिडेरिटी के लिए मेरा हौसला बुलंद करने के लिए वो यहाँ आए कि अपने आप को अकेला मत समझिए। इस देश के का हर वो व्यक्ति जो देश के लोकतंत्र में विश्वास रखता है वो आपके साथ खड़ा है।
और क्या कुछ कहा राहुल जी ने आपसे मुलाकात हुई ramesh bidhuri के व्यवहार को लेकर, उनकी लैंग्वेज को लेकर?
उन्होंने इतना ही कहा कि इसको दिल पे मत लीजिए, अपनी सेहत का ख्याल रखिए।
हाँ, लेकिन दिल पे लगने वाली बात तो है।
दानी जी, आज दिन भर
दिल पर लगने वाली बात है।
आज दिन भर काफी हलचल होती रही, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उसके बावजूद भी काफी राजनीतिक प्रतिक्रिया आई और विपक्षी दलों ने काफी विरोध भी किया है इस बयान का, मांग की जा रही है अलग अलग तरह की। अब आप जब शाम हो गई है, किस तरह से इस पूरे प्रकरण को देख रहे हैं, आगे क्या एक्शन होना चाहिए, आप क्या चाहते हैं?
मुझे इस बात का थोड़ा रिलीफ मिला है कि मैं अकेला नहीं खड़ा, कि पूरा विपक्ष की सॉलिडेरिटी मेरे साथ है और मैं अकेला नहीं हूं। वो जो हमला है वो मेरे ऊपर अकेले के ऊपर नहीं है, वो खाली danish ali के ऊपर वो हमला नहीं, वो हमला इस लोकतंत्र पे है, वो हमला संविधान पे है, वो हमला जो नफरत की दुकानें सड़कों पर लगती थी वो अब नफरत की दुकान इस अमृतकाल में, इस नए भारत के नए संसद के परिसर में लगनी शुरू हो गई। इसका मुझे अफसोस है।